नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. खबरों में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को ईद की मुबारकबाद। चलिए अब बढ़ते हैं खबरों में। जैसा कि आज 1 अगस्त से पूरे बिहार में लॉकडाउन को जो एक्सटेंड किया गया है, उसकी शुरुआत होती है जो 16 अगस्त तक चलेगी। इस लॉकडाउन में क्या खुलेगा और क्या बंद रहेगा, इसके बारे में हमने आपको बता दिया है कि इस बार के लॉकडाउन में कई छूटें दी गई हैं, दुकानों को खोलने की अनुमति दी गई है। लेकिन जो मेजर पॉइंट है जिस पर हम आज बात करने वाले हैं वो है खोलने के समय को लेकर, क्योंकि यह पावर जिला अधिकारी को दिया गया है कि किस समय में उनके जिले में कब दुकानें खोली जाएं और कब बंद रखी जाएं, ये वो तय करेंगे। इसीलिए आज हम बात करेंगे पटना जिले की, जिसकी नोटिफिकेशन जारी की गई है, अभी यह हाल में ही हमें मिली है, तो उस पर हम बात करेंगे कि पटना में दुकानें कब खुलेंगी, कौन सी दुकानें खुलेंगी, कब बंद होंगी और कर्फ्यू जो रात को लगेगा वो कैसा रहेगा। साथ ही यह भी जान लेते हैं कि जो दुकानें हैं वो अल्टरनेट में भी खोलने की आदेश है या सभी दुकानों को प्रतिदिन खोलने का आदेश है। चलिए एक नज़र सबसे पहले डालते हैं उस नोटिस पर। जिला अधिकारी कार्यालय पटना ने जो आदेश जारी किया है, उस आदेश को अगर हम मोटे तौर पर देखें तो लगभग वही आदेश है जो नोटिफिकेशन का, लॉकडाउन का आदेश है। जिस चीज़ों को खोलने की अनुमति है वो खुलेंगी, जिस चीज़ों को नहीं है वो नहीं खुलेंगी। निजी कार्यालयों को जो अनुमति दी गई है 50% कर्मचारी से काम करने की, वो भी दी गई है। तो एक बार शुरू से नज़र हम आपको बता देते हैं कि पटना में भी शॉपिंग मॉल्स जो हैं वो बंद रहेंगे, रेस्टोरेंट, ढाबा, भोजनालय ये सभी होम डिलीवरी या टेक अवे ही कार्य कर सकते हैं। सभी दुकान, सभी दुकान ध्यान रखिएगा यहाँ पर, ऐसा कोई नहीं है कि राशन की दुकान या सब्जी की दुकान है, सभी दुकान और प्रतिष्ठान प्रत्येक दिन यानी सभी दिन इस लॉकडाउन के दौरान 1 से 16 अगस्त के बीच में सभी दुकान प्रतिष्ठान प्रत्येक दिन 10 बजे से शाम 6 बजे तक खोले जा सकते हैं। फल एवं सब्जी की दुकानें या मंडी या फिर मांस एवं मछली की दुकानें के संचालन की अवधि सुबह 6 बजे से सुबह 11 बजे तक है और फिर शाम को 3 बजे से 7 बजे तक है। यानी जो दुकान है, राशन की दुकान है या फिर जो भी अन्य दुकानें हैं, कपड़े की दुकान है, ये सभी जो है सुबह 10 बजे से शाम के 6 बजे तक खुलेंगी। लेकिन फल एवं सब्जी की दुकानें एवं मंडी, मांस मछली की दुकान सुबह 6 से 11 और शाम 3 से 7 बजे तक ही खुलेंगी। निजी कार्यालय 50% कर्मियों की उपस्थिति के साथ संचालित की जा सकती हैं, इसमें कोई जो है प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। रात्रि कर्फ्यू 10 बजे से 5 बजे सुबह तक जारी रहेगा। अब जो दुकानें खुलेंगी सुबह प्रतिदिन 10 से 6 या अन्य जो भी दुकानें हैं उनके लिए क्या है नियम, आप कैसे दुकानों को खोलेंगे, इसके लिए शर्तें तय की गई हैं। सभी लोगों के लिए अनिवार्य होगा कि वे अपने आवासीय क्षेत्र के निकट दुकानों से ही खरीदारी करें। यानी कि जो दुकानें खुली हैं, आपका ये मतलब नहीं है कि चार किलोमीटर पाँच किलोमीटर दूर चले गए, आप एक डेढ़ किलोमीटर दो किलोमीटर के दायरे के अंदर ही खरीदारी करें, ज़्यादा दूर ना जाएं। उसके बाद दुकानों कार्यालयों में सभी के लिए मास्क पहनना अनिवार्य होगा। यानी आप जिस कार्यालय या दुकान में काम कर रहे हैं, आपको काम करने के वक्त भी मास्क पहनना होगा, बिना मास्क के आप नहीं रह सकते। इसके अलावा दुकानों कार्यालयों के काउंटर पर दुकानदार साबुन, सैनिटाइजर वहां के कर्मियों और जो आपके दुकान या ऑफिस में आ रहे हैं उनके लिए निःशुल्क उपलब्ध रखेंगे, यानी इसका कोई चार्ज नहीं लिया जा सकता है। आपको इस काउंटर पर ही सैनिटाइजर साबुन जो है वो रखना होगा ताकि लोग अपने हाथों को आपकी दुकान या कार्यालय में आने तक आने के वक्त साफ कर लें। दूसरा है, दुकान कार्यालय परिसर में सोशल डिस्टेंसिंग मानक यानी दो गज की दूरी का अनुपालन किया जाएगा। मतलब अगर दुकान है तो आपके बाहर जो का सामान खरीदने ये लोग आ रहे हैं उनके बीच में दो गज की दूरी होनी आवश्यक है, भीड़ नहीं इकट्ठा करना है, इसका असल मकसद यही है। और आपके ऑफिस में कोई आ रहा है या जो काम कर रहे हैं लोग, वो भी सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर ही रखेंगे। अगर आप इस सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन नहीं करते हैं तो आपके विरुद्ध और उस प्रतिष्ठान के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। सर्दी खांसी के लक्षणों वाले किसी को भी काम करने या काउंटर के पास आने की अनुमति नहीं होगी। यानी कि अगर आपके ऑफिस में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे सर्दी या खांसी है तो आप उसे उस दिन काम पर नहीं रखेंगे। उस दिन क्या है, जब तक कि वो पूर्ण रूप से ठीक ना हो जाए, हल्की सी भी अगर उसके वो लक्षण हैं तो उसे आप काम पर फिलहाल नहीं बुलाएंगे, आप उसे काम की अनुमति नहीं देंगे। तो ये नोटिस है और नोटिस को आपने देख लिया, बेहतर तरीके से समझ गए होंगे कि सबसे जो मेजर बात थी वो यही थी कि दुकानें कब खुलेंगी और कब बंद रहेंगी। तो सभी दुकानें खुलेंगी, सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक दुकानें खुलेंगी। और सब्जी फल की जो दुकान है या मंडी है, ये है सुबह 6 से 11 और शाम को 3 से 6 बजे तक ही खुलेंगी। ये टाइमिंग निर्धारित है इनकी, तो इसको आपको ध्यान रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग को अपना के रखना है, क्योंकि बिहार में कोरोना का संक्रमण बढ़ता जा रहा है। कल लगभग आपने देखा कि 3000 के आसपास मरीज मिले हैं, तो इस चीज़ों का ध्यान रखिए क्योंकि ये आपके और हमारे लिए ही बनाए गए हैं नियम। और एक अंतिम बात, यह बात का ध्यान हमेशा रखिएगा कि ये जो अभी मैं नोटिस आपको मैंने बताया, पढ़कर बताया, वो पटना जिला का है। हो सकता है कि अन्य जिलों में जो दुकानों के खोलने का समय है या दुकानें जो खोलने की नियम है उनमें बदलाव हो सकता है सब, क्योंकि सभी जिलों के पास अपना अधिकार है कि वे अपनी परिस्थितियों के आधार पर, अपनी स्थितियों के आधार पर अपने यहाँ के दुकान, अपने यहाँ के जिलों की दुकानों को खोलने को लेकर अपना एक अलग जो आदेश है वो जारी कर सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये जो नोटिस है ये केवल पटना की थी, अन्य जिलों की क्या नोटिस होती है इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे जैसे ही खबर हमें मिलती है। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।